पीदंपूर महू में पिछले दुनों शहर के समीप धरनाका शेतर में रोट चौणी करण को लेका प्रिशासन द्वारा अतिकर्मन हटाने की कारवाई की गई थी इस दोरान अतिकर्मन की कारवाई में जनता के लिए समय मांग रही वाट करमांग दस्की पार्शा डॉक्टर सुर्णा दुबे को पुलिस ने गिरफतार कर महू थाने ले गई थी जिसको लेकर आज सर्व ब्रामर समाज द्वारा विरोध जताकर धरनाका से मोहू गाउं में स्थित तहसील कारयाले तक तर रैली निकाली गई विरोध के रूप में सर्व ब्रामर समाज द्वारा राजजपाल के नाम ग्यापन दिया गया समाच जनों का कहना था कि जिस प्रकार से एक महीला जनप्रतिनिधी डॉक्TOR की साथ पुलिस प्रशासंद द्वारा गलत वियोहार किया है या बहूत ही चिंता जनक विशय है उपस्तित महिलाओं ने कहा कि जिस किसी के कहने पर कारवाई को अंजाम दिया गया उनके खिलाब भी हम मूचा खोलेंगे विरोध प्रदर्शन के दौरान बड़ी संक्या में समाच की महिलाएं पुरुश और यूवा शामिल थे हमने पिछले दिनों एक तारिक को एडिसनल एसपी को इसी भी सेगे उपर ग्यापन सोपा था और आज एजडिये महोदय को हम लोग उसकी प्रती देने के लिए यहाँ पर आए हैं राजिपाल महोदय के नाम पिछले दिनों आपको सबको मालूम है धारनाका छेत्र में जो अतिकरवन के नाम पे कुछ मकान तोड़े जा रहे थे उन मकानों को तोड़ने के लिए क्योंकि महां की इस्थानी जन प्रतिनीती सुवड़ना डक्टर सुड़ना दुबे हैं वो निवेदन करने आई थी अधिकारियों से कि वही हमें धो दिन का टाइम और दे दे हैं लोग अपने हाथोंसे तोड़ लेंगे क्योंकि पिछले बोले हमने चार दिन का टाइम पहले दे दिया तो इन्होंने कहार चार दिन के अंदर पुलिस प्रसासन नहीं होने के कारण ट्राफिक वे वस्ता बिगड रही थी, लोगों के उपर पत्थर गिर रहे थे, इटे गिर रही थी, रस्ते चलते लोगों के उपर, इसलिए काम थोड़ा धीमी गती से हुआ है, किन्दु भावना इस सब लोगों की है कि हम लोग हटा लें, और हटा लेंगे लोग, तो जो बहटाने को लोग तयार थे, उसके बाद जो है, बलपूर्वक सुवर्णा दुबे को बिना किसी कारण के कोई उत्तेजना नहीं थी, किसी प्रकार का कोई आकरोश नहीं था, किसी प्रकार का लोगों को उत्तेजित नहीं कर रही थी उसके बाद इनको पकड़के महिला पुलिस कर्मियों के द्वारा बत्तमी जी करते हुए गाड़ी के अंदर बिठा लिया गया उसके लिए पूरे छेत्र का प्रामण समाजा